Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात कर रहे हैं हमारे daily current affair session की, जो सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनाकल और फ्रंटियर IAS पर। आज की तारीख है 15 जून 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं sscglpinnacle.com और baljeetdhaka.com। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर IAS और SSC CGL Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि छोटे व्यवसायों का समर्थन करने के लिए किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने SMB साथी उत्सव लॉन्च किया? इसका करेक्ट आंसर था व्हाट्सएप। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि मेटावर्स में अपना कार्यालय स्थान रखने वाला दुनिया का पहला मान्यता निकाय कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर था All India Council for Technical Education. Start करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। 12वां विश्व व्यापार संगठन WTO का मंत्री स्तरीय सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर है option number D, Switzerland. Details देख लो। तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में विश्व व्यापार संगठन WTO के मुख्यालय में 12वें विश्व व्यापार संगठन WTO का मंत्री स्तरीय सम्मेलन 12 जून 2022 से 15 जून 2022 तक आयोजित किया जा रहा है। व्यापार संगठन के सदस्यों ने ट्रिप्स जैसे मुद्दों पर कोविड-19 टीकों के लिए छूट, महामारी प्रतिक्रिया, मत्स्य सब्सिडी, कृषि, खाद्य सुरक्षा, साथ ही साथ विश्व व्यापार संगठन के सुधार और इसके भविष्य पर चर्चा की। WTO के महानिदेशक नोकोजी ओकोंजो इवेला ने 12 जून 2022 को जिनेवा स्विट्जरलैंड में विश्व व्यापार संगठन के 12वें मंत्री स्तरीय सम्मेलन के उद्घाटन समारोह को संबोधित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मई 2022 के लिए ICC men's player of the month के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है इसका option number A, Angelo Mathews. Details देख लो। तो श्रीलंका के अनुभवी खिलाड़ी एंजेलो मैथ्यूज और पाकिस्तान के स्पिनर तूबा हसन को मई महीने के लिए ICC का प्लेयर ऑफ the month चुना गया है। मैथ्यूज को बांग्लादेश के खिलाफ अपनी टीम की प्रभावशाली ICC विश्व टेस्ट चैंपियनशिप श्रृंखला जीत के दौरान स्टैंड आउट पुरुष खिलाड़ी चुना गया था। Mathews player of the month नामित होने वाले पहले श्रीलंकाई खिलाड़ी बने हैं, जिसने साथ ही नामांकित असीथा फर्नांडो श्रीलंका और मुशफिकुर रहीम बांग्लादेश से आगे बढ़कर पुरस्कार हासिल किया। प्लेयर ऑफ the month खिताब जनवरी 2021 में पहली बार जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स में किस राज्य ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Haryana. Details देख लो।
तो चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हरियाणा पदक तालिका में शीर्ष पर रहा। समापन समारोह पंचकुला के इंद्रधनुष स्टेडियम में आयोजित किया गया। खेल 5 स्थानों पंचकुला, अंबाला, चंडीगढ़, दिल्ली और शाहबाद में आयोजित किए गए थे। हरियाणा ने हासिल किए 52 गोल्ड, 39 सिल्वर और 46 ब्रॉन्ज मेडल्स। टैली में महाराष्ट्र सेकंड पोजीशन पर रहा विद टोटल ऑफ 125 मेडल्स, जिसमें शामिल है 45 गोल्ड, 40 सिल्वर और 40 bronze medals. Karnataka third position पर रहा with 22 gold, 17 silver and 28 bronze medals. Khelo India youth games का पांचवा संस्करण भोपाल मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाएगा। बात करें यहाँ पर हरियाणा की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Kaushalya dam Kaushalya, Anangpur dam near Surajkund. National parks में आता है Sultanpur national park, Kalesar national park. Haryana की कैपिटल है चंडीगढ़, गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय, सीएम है मनोहर लाल खट्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? That is world blood donor day. Correct answer है इसका ऑप्शन नंबर सी 14 जून। डिटेल्स देख लो। तो विश्व रक्तदाता दिवस प्रत्येक वर्ष 14 जून को मनाया जाता है। यह दिन सुरक्षित रक्त तथा रक्त उत्पादों की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने और रक्तदाताओं के प्रति आभार व्यक्त करने हेतु मनाया जाता है। 2022 विश्व रक्तदाता दिवस का नारा है रक्तदाता एकजुटता का कार्य है, प्रयास में शामिल हो और जीवन बचाएं। That is, donating blood is an act of solidarity. Join the effort and save lives. Next question देखो, भारत के 74वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? इसका करेक्ट आंसर है option number D Rahul Srivastava P. Details देख लो। तो तेलंगाना के राहुल श्रीवास्तव पी भारत के 74वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, जिन्होंने इटली में 9वें कैटोलिका शतरंज महोत्सव 2022 के दौरान लाइव फीडे रेटिंग में 2500 एलो पॉइंट्स की बाधा को तोड़कर खिताब हासिल किया है। 19 वर्षीय राहुल श्रीवास्तव पी कैटोलिका इवेंट में ग्रैंड मास्टर लेवन पेंटसुलिया के खिलाफ अपने 8वें दौर के खेल को ड्रॉ करने के बाद 2500 एलो लाइव रेटिंग अंक तक पहुंचे। श्रीवास्तव ने पहले ही 5 GM मानदंड हासिल कर लिए थे और 2500 की रेटिंग सीमा को पार करने पर यह खिताब हासिल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण मूल्यांकन में केंद्र शासित प्रदेशों में किस केंद्र शासित प्रदेश को सर्वोच्च स्थान दिया गया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जम्मू और कश्मीर। डिटेल्स देख लो। तो जम्मू और कश्मीर NESDA के लिए लगभग 90% के समग्र अनुपालन के साथ केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वोच्च स्थान पर है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने NESDA 2021 report जारी की, जो सरकारों को अपनी ई गवर्नेंस सेवा वितरण प्रणाली को और बढ़ाने के लिए सुझाव प्रदान करती है।
यूटी कैटेगरी में जम्मू और कश्मीर का पहली बार NESDA 2021 में मूल्यांकन किया गया था और जम्मू और कश्मीर ने 6 क्षेत्रों के लिए सर्वोच्च स्कोर हासिल किया। मेघालय और नागालैंड पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों के बीच सभी मूल्यांकन मानकों में 90% से अधिक के समग्र अनुपालन के साथ प्रमुख राज्य पोर्टल हैं। बात करें यहाँ पर जम्मू और कश्मीर की, तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है RK Mathur. Next question देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन किया? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Pune. Details देख लो। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुणे जिले के मंदिर शहर देहू में संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन किया। वे शिवाजी के समकालीन थे। उन्हें सबसे बड़ा मराठा भक्ति सुधारक माना जाता है। उनका काम पूरे महाराष्ट्र में फैले वारकरी संप्रदाय के केंद्र में है। उनके गुरु भक्ति आंदोलन के संत चैतन्य महाप्रभु थे। जाति विहीन समाज के बारे में उनके संदेश और कर्मकांडों के उनके इनकार ने एक सामाजिक आंदोलन को जन्म दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राष्ट्रीय राजनीति में प्रवेश करने और भारतीय राष्ट्रीय समिति नामक पार्टी का गठन करने का निर्णय लिया है? करेक्ट आंसर है यहाँ पर option number D, Telangana. Details देख लो। तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव जून 2022 में एक राष्ट्रीय पार्टी का शुभारंभ करेंगे। तेलंगाना के मुख्यमंत्री द्वारा नए राजनीतिक दल का नाम भारतीय राष्ट्रीय समिति होने की उम्मीद है। हाल ही में केसीआर ने अन्य विपक्षी नेता से भी मुलाकात की थी। मई 2022 में केसीआर ने समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव के साथ बैठक की थी और मौजूदा मुद्दों पर चर्चा की थी। बात करें यहाँ पर तेलंगाना की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Nagarjuna Sagar dam Krishna, Srisailam dam Krishna, Nizam Sagar dam Manjira, Shri Rama Sagar Godavari. Wild life sanctuaries में आता है Pocharam wild life sanctuary, Kinnerasani wild life sanctuary, Manjira sanctuary, Pakhal wild life sanctuary और Eturunagaram wild life sanctuary. Telangana की कैपिटल है हैदराबाद, गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन, सीएम है के चंद्रशेखर राव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, KS Dalip Singh ji किस खेल से संबंधित थे जिनकी 117वीं जयंती 13 जून 2022 को मनाई गई थी? इसका करेक्ट आंसर है option number B, cricket. Details देख लो। तो KS Dalip Singh ji का जन्म 13 जून 1905 को सौराष्ट्र के एक शाही परिवार में हुआ था। वह एक महान बल्लेबाज थे जिन्होंने इंग्लैंड के लिए 12 टेस्ट खेले। अपने करियर के एक छोटे से समय में उन्होंने प्रथम श्रेणी क्रिकेट में 50 शतक बनाए। उनके सम्मान में दलीप ट्रॉफी का नाम रखा गया है।
यह भारतीय बोर्ड द्वारा 1961-62 में एक क्षेत्रीय प्रतियोगिता के रूप में शुरू की गई थी। रणजी ट्रॉफी का नाम उनके चाचा KS Ranjit Singh ji के नाम पर रखा गया है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन यानी first national conference of chief secretaries की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Himachal Pradesh. Details देख लो। तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 16 और 17 जून 2022 को हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में HPCA stadium में मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगे। यह केंद्र और राज्य सरकारों के बीच साझेदारी को और मजबूत करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम होगा। सम्मेलन में केंद्र सरकार सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और डोमेन विशेषज्ञों का प्रतिनिधित्व करने वाले 200 से अधिक लोग भाग लेंगे। यह राज्यों के साथ साझेदारी में तीव्र और सतत आर्थिक विकास पर ध्यान केंद्रित करेगा। सम्मेलन आम विकास एजेंडा के विकास और कार्यान्वयन पर जोर देगा और लोगों की आकांक्षाओं को प्राप्त करने के लिए एकजुट कार्रवाई का खाका तैयार करेगा। बात करें यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की, तो इसके नेशनल पार्क्स में आता है Pin Valley National Park, Indrakila National Park, Kheerganga National Park. Himachal Pradesh के गवर्नर हैं राजेंद्र आर्लेकर, CM है जयराम ठाकुर। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो 12th WTO ministerial conference Geneva Switzerland में आयोजित किया गया। मई 2022 के लिए ICC men's player of the month बन गए हैं Angelo Mathews. Fourth Khelo India Youth Games के मेडल टैली में टॉप किया है हरियाणा ने। वर्ल्ड ब्लड डोनर डे 14 जून को मनाया जाता है। इंडिया के 74th grand master बने हैं Rahul Srivastava P. National e governance service delivery assessment में रैंक 1 UT बना है जम्मू और कश्मीर। संत तुकाराम शिला मंदिर को पुणे में इनॉग्रेट किया गया। भारतीय राष्ट्रीय समिति पार्टी के नाम से तेलंगाना नेशनल पॉलिटिक्स में एंटर करने का निर्णय लिया है। KS Dalip Singh ji cricket से संबंधित थे और first national conference of chief secretaries Himachal Pradesh host कर रहा है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर the day की। आपका पहला क्वेश्चन है, बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने किसानों के लिए यंत्र सेवा योजना शुरू की है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.